Hello friends and welcome back to my channel. तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा मैं कि wireframe render कैसे निकालते हैं। Wireframe render क्या होता है, जैसे कि आपने कभी कुछ प्रोडक्ट बनाया या फिर कुछ आपने अपना कोई भी शेप या फिर कुछ भी ऑब्जेक्ट बनाया 3ds Max के अंदर, उसकी जो वायर वायर्स होती हैं या उसके जो क्या कहते हैं उसका edges होती हैं, वो कैसे दिखा सकते हैं हम रेंडर में। जैसे अगर हम अभी मैं अपना सीन दिखाता हूँ, पहले बताता हूँ आपको wireframe render होता क्या है। जैसे कि आपने ये देखा होगा कि हमने कोई टॉरस बनाया, टॉरस को हमने अगर F4 दबा के देखेंगे तो वो ऐसा कुछ दिखेगा, उसकी वायर दिखेंगी कि कैसे कैसे बना हुआ है ये। या फिर F3 दबा के देखेंगे, F3 दबा देंगे तो वो wireframe में आ जाएगा कि ये wireframe में कैसे दिखेगा। जैसे ये वाला है आपका, तो इसमें भी पता चल रहा है कि ये कैसे बना हुआ है। जैसे आपने देखा होगा कि ये यहाँ पे ज़्यादा आ रहे हैं क्योंकि यहाँ पे डेप्थ में काम हुआ हुआ है, ज़्यादा चीज़ें बनी, ज़्यादा वायर हैं इसके अंदर, तो अभी वो कम दिख रहा है। इसमें थोड़ी वायर खुली खुली है तो इसलिए उस हिसाब से बना हुआ है। ये मेरा रेंडर है, नॉर्मल रेंडर, जो कलर रेंडर होगा, ये भी आपको बताऊंगा कि कैसे निकालते हैं, कैसे क्वालिटी आती है रेंडर्स में। उसके बाद ये मैंने निकालता है इसका wireframe render. अब wireframe render में क्या दिख रहा है हमें कि ये कैसे बना हुआ है। जैसे कि मैं जूम करूँगा इस पर थोड़ा सा, तो यहाँ पे देखिए ज़्यादा एकदम ब्लैक आ रहा है। ये क्यों आ रहा है? क्योंकि यहाँ पे डेप्थ में काम हुआ हुआ है बिल्कुल, ये देख सकते हैं आप। अगर यहाँ पे डेप्थ में काम नहीं हुआ हुआ तो वो नहीं दिखेगा। जैसे अब मैं आपको दूसरी चीज़ दिखाता हूँ, जैसे देखिए यहाँ पे इतने कम, मतलब कम कम उसमें काम हुआ है, उसमें सब सब में क्लियर है। जहाँ पे डेप्थ आती है आपकी वहाँ पे आपको बिल्कुल डार्क हो जाएगा। तो ऐसे ही आपको बताऊंगा मैं कैसे निकाल सकते हैं हम अपने 3ds Max के अंदर render wireframe वाले। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे एक स्टूडियो बना रखा है अपना पहले से ही, तो मैं इसको खोल देता हूँ। यहाँ पे मैंने एक फ़ाइल इंपोर्ट कर रखी है सोफे की। अगर हम F3 करते हैं तो ये wireframe में दिखाएगा हमें, लेकिन इस पर कोई texture नहीं दिखाएगा, सिर्फ wireframe दिखाएगा, वो भी ट्रांसपेरेंट। अगर हम इस पर F4 करते हैं तो ये हमको texture के साथ wireframe दिखाएगा, शेडेड प्लस edges पे ऐसा आ रहा होगा यहाँ पे आपका, देखिए। तो इससे क्या होता है, जैसे अगर आपको कभी किसी क्लाइंट को दिखाना है अपने कि हमने अच्छा काम करा है, हमारा जो प्रोडक्ट है वो अच्छा बना हुआ है। अब जैसे ये इस वाले मैश को हम जो क्रिस क्रॉस होता है इसको हम ख़राब मैश बोलते हैं, मतलब ये मैश बहुत कम लोग यूज़ करते हैं, इसलिए हम लोग ये वाला मैश को ख़राब बोलते हैं, क्योंकि इसमें इतने सारे triangles बन जाते हैं, तो triangles हमें आगे जाके दिक्कत देते हैं जब हम टेक्सचरिंग करते हैं। और मैश अगर हमारा सीधा सीधा होगा, जैसे मैं आपको यह दिखाता हूँ, तो वो एकदम क्लियर चीज़ें दिखेंगी उनको कि अच्छा ये सीधी सीधी बनी हुई है, तो इनको ज़्यादा टेक्सचर करने में ईजी होगा। मैं वो भी बताऊंगा आपको कि कैसे दिक्कत आती है आपको टेक्सचर करने में ख़राब मैश पे और सही मैश पे।
तो मैं नॉर्मल करूँगा, एम प्रेस करूँगा, material editor slot खुलेगा हमारा। Then यहाँ से मैं, हमारा स्लेट पे होगा, कुछ इस टाइप से आएगा। हम यहाँ पे मोड्स पे क्लिक करेंगे, कॉम्पैक्ट material editor कर देंगे, आपको आप लोगों को कुछ इस टाइप से दिखेगा क्लियर एकदम। तो हम यहाँ पे जाना है हमें स्टैंडर्ड पे, इस पर क्लिक करेंगे, इसमें आता है हमारा V-Ray material. V-Ray के अंदर थोड़ा ड्रैग डाउन करेंगे तो आएगा आएगा V-Ray material. जैसे इसको हम ओके करेंगे तो यहाँ पे material आ जाएगा हमारा, यहाँ पे लिखा हुआ। Then इसमें हमें यहाँ से क्लिक करना है, डिफ्यूज़ के आगे वाले जो छोटा बॉक्स है उस पर क्लिक करेंगे, इसमें नीचे जाएंगे हम तो इसमें आता है हमारा V-Ray के अंदर VRayEdgesTex, ये रहा। जैसे ही मैं इसको ओके करूँगा इस पर एक wireframe आ जाएगा बन के। इसको डबल क्लिक करेंगे तो ये बड़ी हो जाएगी हमारी बॉल, ताकि अगर हम ताकि हम देख सकते हैं कि किस कलर का बन रहा है या फिर जो भी हमारा हो रहा है। तो मैं क्या करूँगा, नॉर्मल इस पर क्लिक करूँगा कलर्स पे, मैं इसका कलर कर दूँगा ब्लैक, तो आप देख सकते हैं ब्लैक हो गया। मैं कलर करूँगा दूसरा कोई और, लाइक अगर मैं रेड करता हूँ तो रेड आ जाएगा। तो जैसे भी मैंने कलर करूँगा वो वैसा कलर आपको शो करेगा। और जब इसमें जो भी इसके क्रिस क्रॉस edges हैं जिस टाइप से आपको दिख रही हैं वो भी दिखेंगी। तो हमें ये सब नहीं दिखाना होता, तो इसलिए हम इसको ऑफ करके रखते हैं। सब ट्रायंगल मतलब जो इसके अंदर triangles बन रहे हैं, जैसे इस वाले में दिख रही हैं triangles वगैरह, तो वो शो कर देगा एकदम हार्ड, तो वो नहीं करना हमें। Radius मतलब कि जो वायर की थिकनेस है वो कितनी होनी चाहिए, वन एम एम। जैसे मैंने एम एम में काम करता हूँ, मैंने वन एम एम कर रखी है, वो मेरे लिए सही है। वन एम एम से ऊपर नहीं करते हम, क्योंकि फिर वो अब जैसे डेप्थ का काम आ जाता है, जहाँ पे मैंने आपको रेंडर दिखाया था अपना, इसमें से डेप्थ का काम आ जाता है, तो इसमें वो बहुत ज़्यादा फिर वो और डेंस हो जाएगा, तो आपको और कुछ दिखेगा नहीं। तो इसलिए हम लोग वन रखते हैं ताकि हम क्लियर करके चलें एक चीज़ को। अब जैसे मैं material सेलेक्ट करूँगा नॉर्मल, इसमें कर दूंगा यहाँ से असाइन material, फिर ये वाला करूँगा, इस पर कर दूंगा असाइन material, इस पर भी कर दूंगा। अब आप ये पूछेंगे कि आप मतलब मैंने आपको वीडियो नहीं बना के दी इस चीज़ की कि हम V-Ray light कैसे लगाते हैं, V-Ray camera कैसे लगाते हैं, V-Ray में जाते कैसे हैं, 3ds Max से स्टार्टिंग करते हैं जब, तो वो आपको मैं अगली वीडियो में बताऊंगा सब चीज़ें कि हम V-Ray के वीडियो को लॉगिन कैसे करते हैं, जैसे रेंडर हमें सेटअप करना है तो रेंडर सेटअप कैसे करते हैं, then उसके बाद हमें लाइट कैसे लगाते हैं, then उसके बाद हम कैमरा कैसे लगाते हैं V-Ray का। तो ये आपको तब जाके आ जाएगा समझ। अगर आपके पास V-Ray है जो पहले से करते आ रहे हैं तो वो अगर नहीं निकाल पा रहे render wireframe render, तो वो इस तरीके से निकाल सकते हैं। बाकी अगली वीडियो में आपको मैं सब चीज़ें बताऊंगा डिटेल में भी, V-Ray है क्या चीज़, प्लस V-Ray की सेटिंग बताऊंगा कि V-Ray में सेटिंग कैसे करते हैं और रेंडर कैसे निकालते हैं V-Ray में। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे सब लगा दिया, अब इसमें मैंने लाइट वगैरह सब लगा रखी हैं, तो मैं सिंपल इसमें रेंडर पर क्लिक कर दूंगा।
तो आप देख सकते हैं जो भी मेरी edges थी जिससे यहाँ पे दिख रही हैं, वैसे ही मेरे को यहाँ पर रेंडर पे दिख रही हैं। थोड़ी लाइट कम कम हो रखी है, मैं ज़्यादा करता हूँ इस लाइट को, तो फिफ्टी कर दी मैंने। अब मैं रेंडर करता हूँ तो ये देख सकते हैं आप, जैसे कि यहाँ पे था आपकी इमेज में वैसे ही आपका यहाँ पे दिख रहा है कि ये किस टाइप से बना हुआ है। ये मैश जो हमें स्क्रीन पे दिख रहा है वो हमारे रेंडर पे भी आएगा। तो हम इस टाइप से एज टेक्स्ट यूज़ कर सकते हैं V-Ray में। तो आज के लिए इतना ही guys, thank you for watching my video. मेरी वीडियो को लाइक करें, मेरी वीडियो को शेयर करें एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।